Harishankar Parsai का एक व्यंग है, शीर्षक है एक गो भक्त से भेंट। जिन्होंने भी उनकी किताब निठल्ले की डायरी पढ़ी होगी वो इस चैप्टर से वाकिफ होंगे। इस कहानी में गाय पर चर्चा हो रही है, चाय पर नहीं, गाय पर, जहां स्वामी जी गाय का गुणगान बताते हुए कहते हैं, बच्चा दूसरे देश की बात छोड़ो, हम उनसे बहुत ऊंचे हैं। देवता इसलिए सिर्फ हमारे यहाँ अवतार लेते हैं। दूसरे देशों में गाय दूध के उपयोग के लिए होती है, हमारे यहाँ वो दंगा करने, आंदोलन करने के लिए होती है। हमारी गाय और गायों से भिन्न है। आप सोच सकते हैं कि अचानक से Harishankar Parsai की कथा क्यों सुना रहे हैं, तो सुनिए, एक फिल्म आ रही है जिसका नाम है Holy Cow, यानी पवित्र गाय। इसका ट्रेलर आज रिलीज हुआ है। शायद अब आपको समझ आ गया होगा कि शुरुआती चंद लाइनों में हमने परसाई साहब का जिक्र क्यों किया। हमारे देश के लोग गाय को लेकर बहुत सेंसिटिव हैं, जो कि अच्छी बात है। जानवरों के प्रति सेंसिटिव होना चाहिए, मगर ये सेंसिटिवनेस जब हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो मारकाट और दंगे का रूप भी ले लेती है। ऐसे में हल्की फुल्की कॉमेडी के साथ मेकर्स एक भारी भरकम मुद्दा उठाए ये फिल्म बना रहे हैं। तो एक शख्स है सलीम अंसारी, सलमान खान की स्टाइल का चश्मा पहनते हैं, हाथों में लगी जाम के लिए ब्रेसलेट भी डालते हैं, मगर खुद को सलमान का अब्बा समझते हैं। घर में उनकी एक बीवी है और दोनों ने मिलकर एक गाय पाल रखी है जिसका नाम है रुखसार। अब एक रात रुखसार कहीं खो जाती है। आरोप लगता है कि सलीम के घर से किसी ने रुखसार को चुरा लिया। Holy Cow की पूरी कहानी इसी गाय के चोरी होने और उसे वापस ढूंढने पर है। गाय के चोरी होने के बाद उसे ढूंढने में कैसी कैसी समस्याएं आती हैं, बहुत हद तक ट्रेलर देखकर आपको समझ आ ही जाएगा। सलीम और उसकी बीवी को आस पड़ोस के लोग शक की नजरों से देखते हैं। पुलिस वाले मदद कम और डराने का काम ज्यादा करते हैं। एक मुस्लिम परिवार से गाय के यूं ही गायब हो जाने पर लोग कैसा कैसा बर्ताव करते हैं, इसका पूरा चित्रण फिल्म में देखने को मिलेगा। आज के सामाजिक परिवेश को ध्यान में रखते हुए ये फिल्म सही मसला उठा रही है, समाज को आईना दिखाने की कोशिश कर रही है। ट्रेलर के कुछ संवाद बहुत कटीले हैं, जैसे पुलिस इंस्पेक्टर बने Nawazuddin Siddiqui के पास जब सलीम पहुंचता है और रुखसार के गायब होने की शिकायत करता है तो वो कहते हैं, कैसे पता इसकी गाय चोरी हो गई है, क्या पता निपटा दी हो। फिर एक सीन में Tigmanshu Dhulia कहते हैं, मामला पॉलिटिकल हो गया है, गाय होगी नहीं, कोई सुनेगा नहीं तुम्हारी, और उसके बाद लोग यूट्यूब पर तुम्हें डरते हुए देखेंगे, मजा लेंगे। गाय चोरी का मामला एक समय के बाद बढ़ते बढ़ते मार काट वाला मुद्दा बन जाता है, इसलिए ट्रेलर देखकर फिल्म देखने की उत्सुकता थोड़ी बढ़ जाती है। क्या होगा लापता रुखसार का, वो मिलेगी या नहीं, नहीं मिली तो सलीम का क्या होगा, पास पड़ोस के लोग सलीम के साथ कैसा व्यवहार करेंगे, और अगर रुखसार को किसी ने चुराया है तो इसके पीछे क्या वजह है। इन सब सवालों के जवाब फिल्म देखकर ही मिलेंगे। Holy Cow को डायरेक्ट किया है Sai Kabir ने, जो इससे पहले रिवॉल्वर रानी फिल्म को डायरेक्ट कर चुके हैं। फिल्म में कई बढ़िया कलाकार नजर आएंगे। सलीम का किरदार निभाया है Sanjay Mishra ने, उनकी वाइफ बनी है Sadiya Siddiqui. इसके अलावा Tigmanshu Dhulia नेता या विधायक टाइप के रोल में दिख रहे हैं। मूवी 26 अगस्त को रिलीज होगी। ऐसे इंटरेस्टिंग खबरों के लिए देखते रहिए Lallantop Cinema। मैं हूं मेघना, शुक्रिया।